गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज के क्लास में हम अपनी लर्निंग थ्योरीज का पार्ट टू डिस्कस करेंगे। ये क्लास B.Ed फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट के साइकोलॉजी पेपर से है। इसमें हम कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जैसे Gestalt थ्योरी, Bruner थ्योरी और गैने की थ्योरी के कुछ टॉपिक्स हम डिस्कस करने जा रहे हैं जो MCQ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस इस पे बन जाएंगे। ये B.Ed के स्टूडेंट्स के लिए तो इम्पोर्टेंट है ही, साथ ही साथ यूपी टेट और सी टेट के स्टूडेंट्स भी इसको ध्यान से देखें। पिछले क्लास में हम डिस्कस कर चुके थे, तीन थ्योरीज हमने डिस्कस करी थी, तो आज उस थ्योरी का का जो नंबर है वो है नंबर फोर। पिछले क्लास में हमने पैवलॉव की और थॉर्नडाइक की और हमने स्किनर की थ्योरी डिस्कस करी थी, तो आज थ्योरी नंबर फोर है लर्निंग थ्योरीज में। तो Gestalt इनसाइट थ्योरी है, इसको हम लोग जो है कोहलर की थ्योरी भी कहते हैं, यानी कोहलर इनसाइट थ्योरी भी कहते हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा काम जो किया था वो कोहलर ने किया था, इसलिए कोहलर इनसाइट थ्योरी भी कहा जाता है। इसके जो प्रोपाउंडर थे वो कोहलर, कॉफका, लेविन और वर्थीमीर थे, यानी चार लोगों ने इस थ्योरी को बनाया था। लेकिन सबसे ज़्यादा काम जो किया था वो किया था कोहलर ने, इसलिए इनका नाम से भी ये थ्योरी को जाना जाता है। ये ये तो ये 1916 में इन्होंने ये थ्योरी दिया था, Gestalt इनसाइट थ्योरी। और ये जो थे ये रशिया और जर्मनी मैंने लिख रखा है। इनकी नेशनैलिटी जो थी, ये कोहलर जो थे ये रशिया के थे और बाद में जर्मनी चले गए थे। इन्होंने अपना सारा काम जो है जर्मनी में किया था। और बाकी जो कोफका, लेविन और वर्थीमीर ये जो है बेसिकली ये जर्मनी के ही थे। तो हम कहें पूछा जाए कोहलर ने कहाँ के थे, तो कोहलर रशिया के बेसिकली थे और बाकी लोग जो है जर्मनी नेशनल, जर्मन नेशनल के थे। एक्सपेरिमेंट इन्होंने चिंपैंजी भी किया था। जो उनका एक्सपेरिमेंटल एनिमल जो था चिंपैंजी, उसका एक स्पेशल एनिमल था जिसका नाम था सुल्तान, बहुत ही अक्लमंद था। तो अगर पूछा जाए कि एक्सपेरिमेंट किस पे किया था, तो चिंपैंजी पे, उसका नाम क्या था, सुल्तान नाम था। और बुक जो इन्होंने पब्लिश करी थी वो थी मेंटालिटी ऑफ एप्स। अगर पूछा जाए कौन सी बुक थी तो मेंटालिटी ऑफ। कभी कभी पूछा जाता है कि आपसे MCQ में कि Gestalt की मीनिंग क्या होती है, तो Gestalt एक जर्मन शब्द है, यानी जर्मनी का एक शब्द है, वर्ड है, जिसकी मीनिंग होती है an organised whole. An organised whole इसकी मीनिंग होती है। इनसाइट का पूछ लिया था कि insight, what do you mean by insight, तो इनसाइट की मीनिंग होती है sudden grasping of solution of problem, यानी किसी भी, भी जो है प्रॉब्लम के सॉल्यूशन को अचानक पकड़ लेना, यानी अचानक आपके दिमाग में उसका सॉल्यूशन आ जाना कहा जाता है इनसाइट। आगे बढ़ते हैं प्रोसेस। तो ये प्रोसेस क्या होता है कि Gestalt थ्योरी ने कौन सा प्रोसेस अपनाया था, तो ये प्रॉब्लम इनसाइट सॉल्यूशन, ये थ्री स्टेप प्रोसेस था, problem insight solution. Factors of for insight पूछा जाता है कि इनसाइट के फैक्टर्स कौन कौन से, तो experience, intelligence, learning situation, initial efforts और जनरलाइजेशन एंड रिपीटिशन।
फिर पूछा जाता है कि प्रिंसिपल्स, इन्होंने कौन-कौन से प्रिंसिपल्स दिए थे इस थ्योरी के थ्रू, तो प्रीवियस एक्सपीरियंस पहला प्रिंसिपल, दूसरा था रेडिली अवेलेबल, तीसरा कैपेसिटीज़, चौथा यूज इन न्यू सिचुएशन, पांचवा एक्सपेरिमेंटल अरेंजमेंट और छठा था होलसम एक्सपीरियंस। तो ये टोटल इन्हीं ने छः जो है, तो टोटल जो है छः प्रिंसिपल्स हो गए। नेक्स्ट जो थ्योरी है वो है स्कैफोल्डिंग थ्योरी, हमारी फिफ्थ थ्योरी है। इसके जो प्रोपाउंडर थे वो थे जेरोम Bruner. ये कहाँ के थे? ये यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के थे, यानी सीधे के पूछ लें तो ये अमेरिका के थे। ईयर 1961 में इन्हीं ने स्कैफोल्डिंग थ्योरी दिया था। इसको Bruner's स्कैफोल्डिंग थ्योरी भी कहा जाता है। पब्लिकेशंस, अगर इन्हें जो बुक पब्लिश करी या कुछ आर्टिकल पब्लिश करे थे तो 1960 में द प्रोसेस ऑफ एजुकेशन, दूसरा था एक्चुअल माइंड्स पॉसिबल वर्ल्ड्स 1987 में, एक्ट्स ऑफ मीनिंग 1991 में, द कल्चर ऑफ एजुकेशन 1996 में। अब मोड्स ऑफ रिप्रेजेंटेशन, तो उन्होंने लर्निंग के कुछ टेक्निक्स बताई थी, इसको मोड ऑफ रिप्रेजेंटेशन कहा था। तो मोड ऑफ रिप्रेजेंटेशन होता क्या है? Way in which knowledge are stored and encoded in memory, यानी जिस तरह से, जिस तरीके से नॉलेज को हम अपनी मेमोरी में स्टोर करते हैं उसको मोड्स ऑफ रिप्रेजेंटेशन कहते हैं। थ्री मोड्स के बारे में इन्होंने डिस्कस किया था। पहला इनएक्टिव, आइकॉनिक और तीसरा था सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन। तो inactive mode, modes of representation जो था वो ज़ीरो से वन ईयर, जब चाइल्ड जो है, जो है क्या होता है, चाइल्ड इन्फेंसी स्टेज में होता है तो ज़ीरो से वन ईयर हम कहते हैं, तो उसमें एक्शन बेस्ड उसकी लर्निंग होती है, यानी वो एक्टिविटीज़ या लर्निंग बाय डूइंग के, के थ्रू जो है वो सीखता है। तो जितनी भी एक्टिविटी करता है वो उसके थ्रू वो सीखता है, तो उसको इनएक्टिव फेज कहते हैं। फिर आइकॉनिक, आइकॉनिक मोड्स में क्या होता है, वन से सिक्स ईयर्स अगर पूछा जाए आइकॉनिक स्टेज की, के जो ईयर कितने होते हैं तो एक से छः साल होता है। इमेज बेस, इसमें जो लर्निंग होती है वो इमेज बेस यानी मॉडल्स के थ्रू बच्चा लड़ता जो है लर्निंग होती है उसकी, मॉडल्स के द्वारा वो सीखता है, यानी आइकन्स के द्वारा, इमेज और पिक्चर्स के द्वारा वो सीखने की कोशिश करता है। फिर वो सिंबॉलिक स्टेज आती है। सिंबॉलिक मोड्स ऑफ रिप्रेजेंटेशन में क्या होता है, सेवन ईयर्स ऑनवर्ड्स, यानी सात साल से ऊपर की जो एज होती है वो सिंबॉलिक स्टेज को रिप्रेजेंट करती है। इसमें लैंग्वेज बेस्ड यानी कॉम्प्लिकेटेड फिर कॉम्प्लेक्स हो जाती है, जो है चाइल्ड जो है वो लैंग्वेज समझना शुरू कर देता है। तो पहले एक्शन के थ्रू सीखता है, फिर इमेज बेस्ड यानी मॉडल्स के द्वारा, और फिर उसके बाद लैंग्वेज यानी उसको भाषा का ज्ञान हो जाता है। कॉन्सेप्ट क्या था इस थ्योरी का? Children need support and active help from their teacher and parents if they are going to become independent learners as they mature. यानी बच्चे जो होते हैं उनको अपने टीचर्स या पेरेंट्स के सपोर्ट की ज़रूरत होती है जब वो छोटे होते हैं। किस लिए? ताकि वो खुद से यानी इंडिपेंडेंट लर्नर्स बन चुके बन सकें मैच्योर होने पर।
तो ये स्कैफोल्डिंग जो जो वर्ड था, पूछा जाए स्कैफोल्डिंग वर्ड जो था ये पहली बार किसने यूज़ किया था? स्कैफोल्डिंग वर्ड लर्निंग में जो है जेरोम Bruner ने यूज़ किया था। एक और इन्होंने टर्म यूज़ किया था स्पाइरल करिकुलम। पूछा जो कभी कभी पूछ लिया जाता है, B.Ed में भी पूछेंगे और आपसे जो है अक्सर कभी जो है कंपटीशन यूपीटेट और सीटेट में पूछते हैं कि कि स्पाइरल करिकुलम किसने सजेस्ट किया था। स्पाइरल करिकुलम जेरोम Bruner से रिलेटेड है। हम लर्निंग थ्योरीज में अपनी छठी थ्योरी, सिक्स जो थ्योरी है हमारी, गैनेज हायरार्की ऑफ लर्निंग। इस थ्योरी के जो प्रोपाउंडर हैं वो है रॉबर्ट गैने, ये यूएसए के थे। 1965 में इन्होंने थ्योरी दिया था। इन्होंने बुक्स पब्लिश करी थी कंडीशंस ऑफ लर्निंग 1965 और प्रिंसिपल्स ऑफ इंस्ट्रक्शनल डिज़ाइन, ये दूसरी बुक थी इनकी। जो इन्होंने ये थ्योरी दिया था ये कंडीशंस ऑफ लर्निंग 1965 जो बुक पब्लिश करी थी, इसमें ये थ्योरी के बारे में डिस्क्रिप्शन था। इन्होंने हायरार्की ऑफ लर्निंग की बात करी थी। इन्होंने क्या किया था, ही arrange eight behaviours arranging from simple to complex. इन्होंने सिंपल से कॉम्प्लेक्स वे में जो है ह्यूमन के एट बिहेवियर्स को जो है इन्होंने इस तरह के एक पिरामिड बनाकर इन्होंने अरेंज किया था। यानी जो सबसे लोवेस्ट फॉर्म की लर्निंग थी उसको कहा था सिग्नल लर्निंग, और जो उसके ऊपर वाली लर्निंग थी नंबर टू वो थी स्टिमुलस रिस्पॉन्स, थर्ड चेनिंग, फिर फोर्थ है वर्बल एसोसिएशन, फिर डिस्क्रिमिनेशन लर्निंग, फिर कॉन्सेप्ट लर्निंग, फिर रूल लर्निंग, और लास्ट में जो टॉप पर जो हमारी जो लर्निंग थी उसको कहा था प्रॉब्लम सॉल्विंग। इनको देखेंगे कि लोवेस्ट से हाईएस्ट की ओर ये जा रहा है, तो यानी सबसे हाईएस्ट फॉर्म ऑफ लर्निंग कौन सी है, वो है प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल। जब हम सीख जाते हैं तो हाईएस्ट फॉर्म ऑफ लर्निंग कहलाती है। और सबसे लोएस्ट फॉर्म ऑफ लर्निंग कौन सी थी, वो थी सिग्नल लर्निंग। सिग्नल लर्निंग ये पैवलॉव की थ्योरी से ली गई है। तो अगर पूछा जाए सिग्नल लर्निंग किससे रिलेटेड है, पैवलॉव की थ्योरी से रिलेटेड है। दूसरी स्टिमुलस रिस्पॉन्स थ्योरी, ये स्किनर और थॉर्नडाइक की थ्योरी से रिलेटेड है। पूछा जाता है कि स्टिमुलस रिस्पॉन्स थ्योरी अगर किससे लिया गया है तो स्किनर और थॉर्नडाइक की थ्योरी से। चेनिंग जो है, जो चेनिंग जो इन्होंने कॉन्सेप्ट दिया तो वो एडवर्ड गुथरी की थ्योरी थी, उससे लिया गया था। तो ये जो है तीन चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट जो अभी हमने डिस्कस करी हैं। तो ये जो कहा जाता है कि जो ये सिग्नल लर्निंग और स्टिमुलस रिस्पॉन्स और चेनिंग ये एनिमल्स में भी पाया जाता है और ह्यूमंस में भी पाया जाता है। और एनिमल्स में ये फोर से लेकर एट तक के जो फॉर्म ऑफ लर्निंग है ये एनिमल्स में नहीं पाई जाती है, ये सिर्फ ह्यूमंस में होती है। तो ह्यूमंस में एक से लेकर आठ तक के जो हमने बताया ये सब ह्यूमंस में पाई जाती है, लेकिन एनिमल्स में सिर्फ सिग्नल, स्टिमुलस, चेनिंग, यही थ्री थ्री टेक्निक्स होती हैं जो यही पाई जाती हैं एनिमल्स के अंदर।
भी लर्निंग थ्योरीज हमने डिस्कस करी है, इसके डिटेल में वीडियो मेरे चैनल पर मौजूद हैं। अगर आपको जो है इसकी डिटेल में इसकी नॉलेज चाहिए होगी तो मेरे वीडियो उन वीडियोस को ज़रूर देखिएगा। चलिए आज की क्लास के लिए बस इतना ही रखते हैं। Thank you very much.